और बिना देर के बच्चों हम चलेंगे पहले प्रश्न की ओर, क्योंकि अभी हमारी बातें हो चुकी हैं, हाय हेलो सब कुछ हो चुका है। पहला प्रश्न निकलेंगे, जब किसी व्यक्ति का बर्ताव एक शिशु या बचकाना स्तर तक गिर जाता है तो इस व्यवहार को कहते हैं, क्या कहते हैं बच्चों? सभी बच्चों को गुड इवनिंग। रामन, दमन, प्रतिगमन या उत्सादन। ऐसा करेंगे बच्चों, बच्चों ये शमन हो जाएगा, ये गलत है यहाँ पे, ये शमन हो जाएगा। शमन, दमन, प्रतिगमन या उत्सादन। और इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option C, option C is the right. जब कोई व्यक्ति अपने बचपन की हरकतों या व्यवहार को वापस करने लगता है या अपने बचपन में वापस लौट जाता है तो इस क्रिया को रेग्रेशन यानी कि बच्चों प्रतिगमन, वापसी कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। व्यक्तित्व के महत्वपूर्ण संगठक जिसकी सिगमंड फ्रायड ने व्याख्या की, इनमें से क्या है? व्यक्ति की महत्वपूर्ण संगठक जिसकी सिगमंड फ्रायड ने, वैज्ञानिक थे, इन्होंने व्याख्या की, इनमें से वह क्या है बच्चों? राइट आंसर हो जाएगा टू का option B, option B is the right बच्चों। ठीक है, सिगमंड फ्रायड एक अमेरिकी मनोचिकित्सक थे। फ्रायड के अनुसार व्यक्तित्व का गत्यात्मक पक्ष तीन अवस्थाओं पे डिपेंडेंट है, आईडी, ईगो और सुपर ईगो। यानी इसका राइट आंसर बच्चों हो जाएगा ऑप्शन बी, इंद, अहंकार और अति दम, जिसको बोलते हैं आईडी, ईगो और सुपर ईगो। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। चिंतन एक मानसिक प्रक्रिया है जो इनमें से एक से संबद्ध होता है। किससे बच्चों? विचार तथा कल्पना, उद्देश्य एवं गतियां, क्रिया तथा प्रतिक्रिया, अनुभूति और भावनाएं। वेरी गुड अनीता, बिल्कुल एब्सोल्युटली राइट आंसर हो जाएगा बच्चों थ्री का option A, option A is the right, विचार तथा कल्पना। ठीक है, चिंतन एक मानसिक प्रक्रिया जो विचार तथा कल्पना से संबंधित है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। पीटोसिन के अधिष्ठापन के दौरान इनमें से कौन सा जोखिम होता है?
रक्तचाप में बढ़ोतरी, संक्रमण, गर्भाशय का फटना, झिल्ली का समय पूर्व फटना। पिटोसिन के अधिष्ठापन के दौरान इनमें से कौन सा जोखिम होता है? राइट आंसर हो जाएगा फोर का option C, option C is the right बच्चों। ठीक है, गर्भाशय का फटना। पिटोसिन एक दवा है जिसे महिलाओं के प्रसव के दौरान दिया जाता है। पिटोसिन का प्रयोग तब किया जाता है जब महिलाओं में प्रसव नहीं हो रहा हो, तो गर्भाशय में कंट्रैक्शन बढ़ाने के लिए इस दवा का प्रयोग किया जाता है। यह ऑक्सीटोसिन हार्मोन का ही एक अलग प्रतिरूप है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। फैलोपियन नली का कार्य होता है, क्या होता है बच्चों? ध्यानपूर्वक आंसर आप पढ़ें बच्चों, ऑप्शंस पढ़ें, देन आंसर करें। बिल्कुल अनीता, आंसर करें बच्चों। सीता पिटो पी, उसको पिटोसिन भी बोलते हैं जी। अमिता ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा फाइव का option C, option C is the right, option C is the right. निषेचन क्रिया का संपादन। पिटोसिन एक मेडिसिन है बच्चों, जो कहीं ना कहीं ऑक्सीटोसिन का एक फॉर्मूला है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। मातृत्व चक्र के दौरान मधुमेह को नियंत्रित करना किस समय बहुत मुश्किल होता है? जी अनीता ठीक है, आप लोग बताएँ कैसे हैं बच्चों, और आप सबकी पढ़ाई कैसी चल रही है? और राइट आंसर हो जाएगा सिक्स का option C, option C is the right. प्रसव तथा शिशु जन्म के समय। ठीक है बच्चों, मधुमेह की बीमारी शरीर में अग्नाशय द्वारा इंसुलिन के स्राव के कम होने के कारण होती है। इसमें रक्त में ग्लूकोज स्तर बढ़ जाता है। साथ ही इन मरीजों में रक्त कोलेस्ट्रॉल, वसा के अवयव भी असामान्य रूप से बढ़ घट जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। अंडोत्सर्ग की व्याख्या की जाती है। ग्राफियन पुट की परिपक्वता, ग्राफियन पुटक की फटना, योनि से रक्तस्राव, रिसाव या भ्रूण विकास के दौरान ग्राफियन पुटक परिपक्वता। And good evening Sonam, good evening बच्चों, आप सभी को good evening, thank you so much. और सोनी, मे बी पॉसिबिलिटी है कि एग्जाम आपका ऑफलाइन होगा, क्योंकि बच्चे ज़्यादा हैं, एक लाख तक बच्चे में भी होंगे, तो इस वजह से आपका एग्जाम पॉसिबिलिटी है बच्चों ऑफलाइन ही होगा। और ऑनलाइन भी होगा तो कोई दिक्कत नहीं बच्चों, सेम प्रोसेस होता है सब कुछ। आप जाते हैं सिस्टम में लॉगिन करते हैं, जैसे एक टाइम होता है सिस्टम ऑन हो जाता है, आपको लॉगिन कर लिया कर लेना होता है। पर इसमें अंतर ये होता है कि एक बार आपने जो क्लिक कर दिया उस आंसर को आप नहीं बदल सकते, वही आंसर रहेगा। सेवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी।
ग्राफियन पुटक का फटना। ओव्यूलेशन या अंडोत्सर्ग मादा प्रजनन का चक्र का एक हिस्सा है। ओव्यूलेशन के दौरान ओवरी एक अंडे को निकालती है जिसे फेलोपियन ट्यूब के द्वारा ग्रहण कर लिया जाता है तथा अगले 12 से 24 घंटे के दौरान यह अंडा निषेचित या फर्टिलाइज्ड होने के लिए तैयार रहता है। निषेचन होने पर महिला गर्भवती हो जाती हैं। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। माताओं के 25 प्रतिशत मौतें या मातृ मृत्यु का कारण क्या है? उत्तर प्रदेश में होगा दीक्षा, यूपी में होगा और एक से अधिक जिलों में होगा, कई सारी जगहों पे होगा, सिर्फ लखनऊ गोरखपुर में नहीं होगा बच्चों, पूरे यूपी में होगा। और एट का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, प्रसूति रक्तस्राव। आज हम थोड़ा जल्दी चलेंगे बच्चों क्योंकि कल हम काफी लेट हो गए थे। अपगार स्कोरिंग शिशु किस अंग की क्रियाशीलता या आकलन करने हेतु किया जाता है? अपगार स्कोरिंग शिशु के किस अंग की क्रियाशीलता का आकलन करने हेतु किया जाता है? नहीं सोनी, एक बार आपने क्लिक कर दिया तो वो आंसर आपका सही वही रहेगा, बदल आप नहीं सकते। राइट आंसर हो जाएगा नाइन का option B, option B is the right. श्वसन प्रयास। अपगार स्कोर नए जन्मे हुए बच्चे का स्वास्थ्य जांचने का तरीका है। इसमें पाँच चीजों की जाँच की जाती है, जैसे चमड़े का रंग, पल्स दर, क्रियाकलाप, श्वसन क्रिया और मुँह बनाने की क्रिया। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे बच्चों, अभी आप ध्यान दें प्रश्न पे, प्लीज आप लोग बातचीत ना करें, सिर्फ प्रश्न पे ध्यान दें। अगर कुछ पूछना होगा तो आप मेरे से बाद में पूछ लेना, ठीक है। अभी आप प्रश्न पे ध्यान दें, इतने ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है ये बच्चों, बाद में प्रश्न मिलेगा भी नहीं। योनि गुहा में सामान्यतः रहता है, क्या रहता है, आंसर करेंगे। राइट आंसर हो जाएगा टेन का option A, option A is the right, अम्लीय वातावरण। ठीक है बच्चों, योनि गुहा मूत्राशय एवं मलाशय के बीच स्थित है, लगभग 7.5 से 10 सेंटीमीटर लंबी और अत्यधिक सिकुड़ने फैलने वाली नाल होती है। यहाँ पर उपस्थित कुछ जीवाणु विशेषता लैक्टोबैसिलाई द्वारा ग्लूकोज के अपघटन से कार्बनिक अम्ल बनते हैं जो इसे अम्लीय बनाते हैं। ठीक है, तो यहाँ का जो वातावरण होता है वो अम्लीय होता है। ठीक है, प्रो क्लैक्टेम्पसिया में आराम करना आवश्यक होता है। प्रोक्लैम्पेसिया में आराम करना आवश्यक होता है क्योंकि यह गर्भाशय को रोकता है, उत्तक द्रव की गतिशीलता बढ़ाकर रक्तचाप को कम करता है, रक्त प्रवाह में सुधार कर ओडिमा यानी शोथ को घटाता है, या ऑप्शन डी समय पूर्व प्रसव को रोकता है।
राइट आंसर हो जाएगा इलेवन का option C, option C is the right. प्रोक्लैम्पेशिया रक्त प्रवाह में सुधार कर ओडिमा यानी शोध को घटाता है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। गर्भ में शिशु के शरीर में हलचल का गर्भवती माताओं को होने वाला एहसास कहलाता है। गर्भ में शिशु के शरीर में हलचल का गर्भवती माताओं को होने वाला एहसास कहलाता है। छक, अनुबंध, स्पंदन या वैलोटमेंट। राइट आंसर हो जाएगा option C, option C is the right. स्पंदन, स्पंदन is the right answer. एक ग्राम वसा देती है four calorie, six calorie, eight calorie या नाइन कैलोरी। और राइट आंसर हो जाएगा थर्टीन का ऑप्शन डी, नाइन कैलोरी बच्चों, ठीक है। एक ग्राम वसा बच्चों नाइन कैलोरी ऊर्जा प्रदान करती है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। कौन सा आहार प्राकृतिक रूप से विटामिन सी का सबसे भरपूर स्रोत है? नहीं, ये वाला लखनऊ में नहीं होगा बच्चों, ये एक से अधिक सेंटर पे होगा। ऐसे करें बच्चों, कौन सा आहार प्राकृतिक रूप से विटामिन सी का सबसे भरपूर स्रोत है? स्पंदन को क्विकनिंग ही बोलते हैं बच्चों, इंग्लिश में लगे बताने मुझे, स्पंदन को क्विकनिंग ही बोलते हैं। और राइट आंसर हो जाएगा फोर्टीन का option C, option C is the right, संतरा। लगे मुझे बताने कि सर इसको क्विकनिंग बोलते हैं, स्पंदन का मतलब ही वही होता है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। किसी विशेष क्षेत्र में, किसी होगा बच्चों यहाँ पे, किसी विशिष्ट क्षेत्र में रुचि, क्षमता तथा योग्यता में होने वाले व्यक्तिगत फर्क को इनमें से किस परीक्षण के द्वारा आकलित किया जाता है? दृष्टिकोणीय परीक्षण, क्षमता परीक्षण, बौद्धिक स्तर या मानसिक क्षमता परीक्षण। इनसे करें बच्चों तुरंत। नहीं सीता एक से अधिक सेंटर पे होगा ये, पहले था बच्चों, लेकिन अभी एक से अधिक सेंटर पे आयोजित किया जाएगा। मे बी पूरे चांसेस है बच्चों, एक जगह पे नहीं होगा सिर्फ ये, बच्चे हैं एक लाख बच्चे हैं और किसी एक सेंटर को संभालना टफ हो जाएगा। और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों फिफ्टीन का option B, option B is the right, क्षमता परीक्षण, option B is the right बच्चों, ठीक है। किसी अकेले व्यक्ति का रुझान, योग्यता और क्षमता की परीक्षा उसके रुचि परीक्षण के द्वारा किया जा सकता है बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। मादा शिशु के प्रति अपने दृष्टिकोण में बदलाव लाने के उद्देश्य से एक महिला समूह को इनमें से कौन सा शिक्षण प्रक्रिया सबसे उपयुक्त है?
जी अर्चना। और इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, option A is the right, भूमिका निर्वहन। शिक्षण एवं अध्यापन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें बहुत से कारक शामिल होते हैं। सीखने वाला कई तरीकों से अपने लक्ष्यों की ओर बढ़ते हुए नए ज्ञान, आचार एवं कौशल मादा शिशु के प्रति अपने दृष्टिकोण में बदलाव लाने हेतु एक महिला समूह का भूमिका निर्वहन विधि सर्वथा उपयुक्त है, क्योंकि इस विधि में अभिनव और अनुकरण जैसी संवादात्मक अध्यापन रणनीतियों को अपनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। छात्र द्वारा किसी बीमारी के संकेतों तथा लक्षण को याद रखने की क्षमता इनमें से किससे संबद्ध है? छात्र द्वारा किसी बीमारी के संकेतों तथा लक्षण को याद रखने की क्षमता इनमें से किससे संबद्ध है? सीता, लेकिन सत्ताईस सौ में कम बच्चे थे, इसमें एक लाख तक बच्चे हैं। नहीं रिंकी, लगभग एक लाख नब्बे हजार के आसपास बच्चे हैं। अगर हम बात करें नब्बे हजार तो ओवरऑल बात करें तो एक लाख बोलेंगे, लेकिन नब्बे हजार से ज़्यादा फॉर्म पड़े हुए हैं, ये श्योर है। और इसका राइट आंसर हो जाएगा सेवनटीन का बच्चों option B, option B is the right. संज्ञानात्मक कार्य क्षेत्र बच्चों, किसी छात्र द्वारा किसी रोग के लक्षणों को याद रखने की शक्ति को संज्ञानात्मक कहते हैं बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। घातक रक्ताल्पता किसकी कमी से होता है? बच्चों अभी आप लोग पढ़ाई पे ध्यान दें प्लीज। घातक रक्ताल्पता किसकी कमी से होता है? थायमीन, लोहा, विटामिन बी ट्वेल्व या फॉलिक अम्ल? और एटीन का राइट आंसर हो जाएगा option C, option C is the right, vitamin B twelve बच्चों, ठीक है। एक प्रकार का रोग होता है जिसमें बच्चों कहीं ना कहीं विटामिन बी ट्वेल्व को पर्याप्त मात्रा में अवशोषित नहीं कर पाता हमारा शरीर, जिसकी वजह से लाल रक्त कोशिकाओं में कमी आ जाती है, ठीक है। रिनार लैक्टेट विलन की शक्ति प्रदाता है। रिनार लैक्टेट विलन की शक्ति प्रदाता इनमें से कौन सा है बच्चों? प्रश्न का कुछ प्रश्न ऐसे हैं बच्चों, मुझे उम्मीद है आप सबको हवा भी नहीं लग रहा होगा, क्योंकि कुछ प्रश्न बहुत ही ज़्यादा मॉडरेट हैं, टफ हैं, लेकिन ये प्रश्न जानना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि सारा कुछ ध्यान हटा के फिलहाल क्वेश्चन पे ध्यान दो और एक दो बार रिवीजन कर लोगे ये सारे क्वेश्चन तैयार हो जाएँगे, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा बच्चों 19 का option A, option A is the right. इसीलिए हम बच्चों इसको डिफाइन भी कर रहे हैं, ठीक है, थोड़ा सा डिस्क्राइब कर रहे हैं।
रिंगर लैक्टेट विलयन आइसोटोनिक विलयन है। इस विलयन में chloride, sodium, potassium, calcium carbonate और फास्फेट आयन होते हैं। इस विलयन को शरीर की क्रियात्मक प्रयोगों में जंतु कोशिकाओं के लिए समरपार्श्वीय के रूप में उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न, सबसे समान प्रकार का मनोभ्रम इनमें से कौन सा है? लेकिन नीलम याद मैंने कल भी बताया था ना आप सबको याद करने के लिए, कैसे पढ़ाई करनी है कल वाले क्लास में मैंने बताया था। कम से कम बीस दिन में एक बार आपको रिवीजन करना है और कोई भी टॉपिक जो भी आप पढ़े हैं कम से कम आपको एग्जाम से पहले तीन बार पढ़ना है। ठीक है बच्चों, तीन बार पढ़ना है। पीक रोग, पार्किंसंस रोग, अल्जाइमर रोग या टीक रोग। राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी का ऑप्शन सी, अल्जाइमर रोग बच्चों। ठीक है, सबसे समान प्रकार का मनोभ्रम क्या है? तो अल्जाइमर रोग बच्चों सबसे समान प्रकार है। अल्जाइमर मतलब, मतलब भूलने का रोग बच्चों। ठीक है, भूलना। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों की नर्स हाल में चिन्हित मधुमेह रोगी को औषधि उपचार के जरिए किस अवस्था के उपचार संबंधी उद्देश्य को रेखांकित करती है? सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों की नर्स हाल में चिन्हित मधुमेह रोगी की को औषधि उपचार के जरिए किस अवस्था के उपचार संबंधी उद्देश्य को रेखांकित करती है? राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी वन का option B, option B is the right. Hyperglycaemia, option B is the right. Antima अभी तो बच्चे ही नहीं आए डीएसएसबी के, सारे के सारे आप लोगों में ही है। पचासों बच्चों का मैसेज आया कि सर मेरा भी है, मेरा भी है। <laughs> तो अभी तो कॉमन क्लास चलती रहेगी, अब बच्चे आएंगे स्पेशल वाले या फिर आपका एग्जाम हो जाता है तब जाके अलग से बैच उसके लिए स्टार्ट किया जाएगा। टीका के विभिन्न प्रकार में पोलियो ताप के प्रति सबसे अधिक संवेदनशील टीका है, अतः इसे किस तापमान पर संचित किया जाता है बच्चों? टीका के विभिन्न प्रकार में पोलिया ताप के प्रति सबसे अधिक संवेदनशील टीका है, अतः इसे किस ताप पर संचित किया जाता है बच्चों? पोलियो होगा बच्चों, ये पोली, पोलिया लिखा गया है, ये पोलियो हो जाएगा। और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option B, option B is the right. Minus twenty degree Celsius, minus twenty degree Celsius पे बच्चे इसे स्टोर किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, बच्चों में प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण का प्रथम संकेतक क्या है? सब है सोनी, इसमें एनएम जीएनएम दोनों है।
राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी थ्री का option C, option C is the right. उम्र के अनुसार कम भार। ठीक है बच्चों, बच्चों के अंदर प्रोटीन या कैलोरी की कमी होने से कुपोषण हो जाता है। इसमें पहले बच्चे का वजन कम हो जाता है। इस कुपोषण को दूर करने के लिए बच्चों को प्रोटीन कैलोरी से भरपूर वस्तुएँ खिलाई जाती हैं। नेक्स्ट प्रश्न देख लेंगे बच्चों, विटामिन ई की कमी से इनमें से कौन सा रोग होता है? वेरी इजी प्रश्न, हलवा प्रश्न है बच्चों। विटामिन ई की कमी से निम्न में से कौन सा रोग होता है? और इसका राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फोर का बच्चों option B, option B is the right. Bitot's धब्बे विटामिन ई की कमी से होने के कारण आंखों के स्क्लैप यानी सफेद भाग के अंदर पाए जाने वाले कंजक्टाइविया के ऊपर त्रिकोण या बिना आकार के धब्बे पड़ जाते हैं। इन धब्बों को बिटोट्स स्पॉट कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, आईसीडीएस का पूरा नाम क्या है? आईसीडीएस का पूरा नाम क्या है बच्चों? ध्यानपूर्वक कमेंट्स पढ़ें, ऑप्शंस पढ़ें, देन आंसर करें। जी नीलम, सारे प्रश्न हम करवा देंगे, बिल्कुल आप बस यही पढ़ें बच्चों। मैं तो यही बोलूंगा एमसीक्यूज के लिए आपको कोई किताब पढ़ने की जरूरत नहीं है, इतना लंबा टाइम है, दस पंद्रह हजार एमसीक्यूज हम खुद करवा देंगे, यही आप याद रख लो, यही काफ़ी है। मुझे नहीं लग रहा है आपको बाहर से कहीं से एमसीक्यूज पढ़ने की ज़रूरत है अभी, बिल्कुल भी नहीं है, विश्वास मानो। राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव का option D, option D is the right. Integrated child development service, integrated child development service ICDS का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे बच्चों, ट्राइकोमोनल यौन संक्रमण इनमें से किसी जीव के कारण हो, किस जीव के कारण होता है? ट्राइकोमोनल यौन संक्रमण किस जीव के कारण से होता है? प्रोटोजोआ, कवक, ईस्ट या खमीर या जीवाणु। और राइट आंसर हो जाएगा इसका 26 का option A, protozoa, option A is the right बच्चों। ठीक है, ट्राइकोमोनेसिस एक साधारण यौन जनित रोग है जो प्रोटोजोआ की वजह से फैलता है। इस रोग के लिए मुख्य रूप से ट्राइकोमोनस वैजिनलिस नामक प्रोटोजोआ उत्तरदायी होता है। कौन सा प्रोटोजोआ बच्चों? तो ट्राइकोमोनस वैजिनलिस नामक प्रोटोजोआ। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, प्रतिरोधकता का अर्थ क्या है? प्रतिरोधकता का और फिफ्टी प्रश्न बच्चों, प्रतिरोधकता का अर्थ क्या है?
रोग प्रतिकारकों तथा एंटीजन की अभिक्रिया, गर्भनाल के एक सिरे से दूसरे सिरे तक माता रोग प्रतिकारकों का स्थानांतरण, एक विशेष रोग के प्रति व्यक्ति की रोधक रोधकता स्तर या टीकाकरण द्वारा अधिग्रहित प्रतिरोधकता। और राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी सेवन का option C, option C is the right. प्रतिरोधकता का अर्थ है एक विशेष रोग के प्रति व्यक्ति की रोग प्रतिरोधकता। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। जो हमारे टीके लगे हैं कहीं ना कहीं हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधकता का निर्माण करने के लिए ही लगाए गए हैं कोरोना वाले। मेनिंगोकोकल मेनिंगाइटिस का टीका कितने समय के लिए प्रतिरोधक प्रदान करता है, प्रतिरोधक शक्ति प्रदान करता है? मेनिंगोकोकल मेनिंगाइटिस का टीका कितने समय के लिए प्रतिरोध रोधक प्रदान करता है? पांच वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष या चार वर्ष? राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी एट का ऑप्शन सी, तीन वर्ष बच्चों, ठीक है। तीन वर्ष के लिए एक बार लग जाए टीका तो प्रतिरोधकता प्रदान करता है। नेक्स्ट आपको लगवाना पड़ता है दोबारा तीन साल में। इनमें से कौन से एक पटक को छोड़कर निम्न में से इनमें से किस एक घटक होगा बच्चों? इन्होंने घटक को पटक दिया है, घटक को पटकना नहीं था, ठीक है। निम्न में से एक घटक को छोड़कर शेष अन्य कीटाणुओं के विकास को बढ़ावा देने में सहायक है। कौन सा बच्चों? किस एक को छोड़कर अन्य सभी कीटाणुओं के विकास को बढ़ावा देने में सहायक है बच्चों? राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी नाइन का option C, option C is the right. अंधेरा बच्चों, अंधेरा को छोड़कर सभी बढ़ावा देने के लिए उत्तरदायी है। पेशाब के कल्चर एकत्र किया जाता है पेशाब सैंपल से, अंतिम पेशाब सैंपल से, पेशाब की मध्य धारा से या प्रथम तथा अंतिम पेशाब सैंपल से। राइट आंसर हो जाएगा तीस का option A, option A is the right. पेशाब सैंपल से, पेशाब के कल्चर को पेशाब सैंपल से एकत्र किया जाता है। तपेदिक के लिए जिम्मेदार जीवाणु कौन सा है? ऐसा करें बच्चों, बच्चों ये साढ़े नौ वाली क्लास में कितने प्रश्न को रखा जाए? ये थोड़ा सा लंबा हो जा रहा है, हालाँकि आप कहेंगे तो हम नहीं इसको कम करेंगे। या ऑप्शन में आप दे सकते हैं, इसको चालीस कर दिया जाए या पचास रखा जाए, आप कमेंट बॉक्स में लिख दें। थोड़ा सा टाइम इसमें लग रहा है, ये तो है, लेकिन जो भी है कोई बात नहीं, हमें कम करने का कोई नहीं है, अगर आप चाहेंगे तभी करेंगे, अदरवाइज कोई बात नहीं है, ठीक है। क्योंकि अगर सौ क्वेश्चन में मुझे लग रहा है बच्चों लगभग डेढ़ घंटा लग जाएगा, और अगर हम अस्सी क्वेश्चन रखते हैं तो एक से सवा घंटे में हो जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न हो जाएगा थर्टी वन का राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? Option B, option B is the right. Mycobacterium tuberculosis, तपेदिक के लिए जिम्मेदार क्या है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। तीस का ए हो जाएगा बच्चों, तीस का ए आंसर हो जाएगा। पेशाब सैंपल से मानव शरीर के मूत्र तंत्र में होने वाले इन्फे-, इन्फेक्शनों को, जो इन्फेक्शन हो जाते हैं उसका पता लगाने के लिए मूत्र का परीक्षण किया जाता है। मूत्र परीक्षण, मूत्र का परीक्षण प्रथम पेशाब सैंपल, यहाँ पे बच्चों प्रथम छूटा हुआ है बस, एक्चुअली पेशाब के प्रथम सैंपल से यहाँ पे प्रथम छूटा हुआ है बच्चों, ठीक है। एचआईवी द्वारा संक्रमित रक्त से सबसे ज्यादा प्रभावित कोशिका होती है। ऐसे कहने बच्चों, एचआईवी द्वारा संक्रमित रक्त से सबसे ज्यादा प्रभावित कोशिका होती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्टी टू का ऑप्शन ए। सीडी हेल्पर या टी लिम्फोसाइट पर, सीडी हेल्पर टी लिम्फोसाइट कोशिकाएँ। प्राथमिक रूप से एचआईवी मानवीय प्रतिरोधक प्रणाली के आवश्यक कोशिकाओं जैसे सहायक टी कोशिकाएँ, जिसे विशिष्ट रूप से सी डी फोर कोशिकाएँ कहे जाते हैं, मैक्रोफेज और डेंड्राइटिस कोशिका के संक्रमित करता है। जब सी डी फोर टी कोशिकाओं की संख्या आवश्यक स्तर से नीचे गिर जाती है तो कोशिकाओं की प्रतिरक्षा समाप्त हो जाती है और संक्रमणों का खतरा बढ़ जाता है। घाव की ड्रेसिंग करते समय करते हैं, सॉरी घाव की ड्रेसिंग करते हैं। सेप्टिक तकनीक मेडिकल आपूर्तिता, शल्य आपूर्तिता या मेडिकल तथा सर्जिकल आपूर्तिता। और राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल आरती, आप सबकी वजह से बच्चों आप जो कहते हैं उसी हिसाब से अभी चल रहे हैं। हालाँकि आपके हिसाब से तो नहीं, जो आपके सही है आपके लिए वो मैं कर रहा हूँ, आपके हिसाब से तो नहीं कर रहा हूँ, ये तो गलत है। लेकिन हाँ, जो आपके लिए सबसे ज़्यादा सही है मैं वो कर रहा हूँ और आप लोग भी वही कह रहे हैं बच्चों। राइट आंसर है थर्टी थ्री का option C, option C is the right. शल्य आपूर्तिता, ठीक है, घाव की ड्रेसिंग करते समय करते हैं, सॉरी शल्य आपूर्ति का आपूर्तिता। घाव या चोट लग जाने पर उसकी मरहम पट्टी शल्य आपूर्तिता विधि से की जाती है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। पोलियो का टीका बनाया जाता है जीवित तनुजीव से, मृत जीवाणु से, विषाणु से या वायवीय जीवाणु से। पोलियो का टीका बनाया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा थर्टी फोर का option A, option A is the right. जीवित तनु जीव से, जीवित तनु जीव से। एक वयस्क को रोजाना कितने मिलीग्राम कैल्शियम की आवश्यकता होती है? राइट आंसर हो जाएगा थर्टी फाइव का ऑप्शन इसमें बच्चों एक्चुअली कई सारे सेगमेंट्स हैं, इसमें उम्र पूछा होता तब बच्चों इसमें बताना थोड़ा सा आसान हो जाता, लेकिन अगर हम वयस्क की बात करें तो बच्चों लगभग यहाँ पे सारा ये थोड़ा सा ये उम्र के हिसाब से होता है बच्चों। मान लो कोई जीरो से छः मंथ का है तो उसके लिए बच्चों दो सौ चाहिए। इसी प्रकार से अगर कोई चौदह से अट्ठारह के बीच का है बच्चों तो उसे अठारह सौ चाहिए। तो आपको अठारह सौ याद रखना है वयस्क के लिए, ठीक है, जो इसमें नहीं है, ठीक है, अठारह सौ आपको याद रखना है वयस्कों के लिए। नेक्स्ट प्रश्न लेंगे, रोगी को फाउलर की स्थिति में रखने हेतु बेड के सिरहाने को कितने कोण तक उठाया, ऊपर उठाना चाहिए? ऐसा करें बच्चों, रोगी को फाउलर की स्थिति में रखने हेतु बेड के सिरहाने को कितने कोण तक ऊपर उठाना चाहिए? 350 कोण, 150 कोण, 600 कोण या 450 कोण? राइट आंसर हो जाएगा 36 का option D, option D is the right, 450 कोण पर बच्चों, ठीक है। सॉरी ये 450 होता ही नहीं है बच्चों, ये तो गलत लिखा गया है। 450 कोण मैक्सिमम 360 होता है। एक्चुअली बच्चों ये 45 है, ये 60 है, डिग्री है बच्चों, डिग्री को जीरो कर दिया है हमारे टाइपिस्ट साहब ने, इन्होंने ब्लाइंडर मिस्टेक किया है, ठीक है बच्चों। ये सब डिग्री है, ये जीरो को यहाँ पे लगाना था छोटा छोटा करके, तो इन्होंने बड़ा कर दिया है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन डी, यानी 45 डिग्री कोण पर, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे, मानव त्वचा बिना छाले पड़े अधिकतम कितना तापमान सह सकता है? मानव त्वचा बिना छाले पड़े कितने तापमान को सह सकता है? राइट आंसर हो जाएगा थर्टी सेवन का ऑप्शन ए, पैंतालीस डिग्री सेल्सियस, पैंतालीस डिग्री सेल्सियस बच्चों, ठीक है। आपको पता है बच्चों सूर्य का जो टेम्परेचर होता है वह लगभग पाँच से छः करोड़ डिग्री सेल्सियस है, पाँच से छः करोड़ डिग्री सेल्सियस है बच्चों सूर्य का तापमान। सूर्य का जो सबसे बाहरी घेरा है, सबसे बाहर वाला हिस्सा, इसका टेम्परेचर है 6000 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। चलते हैं बच्चों अगले प्रश्न की ओर। रोगी के संक्रमण के खतरे को कम करने हेतु शरीर के भीतर प्रविष्ट कैथेटर के साथ और कौन से चिकित्सकीय उपाय नर्सिंग उपचार के हस्तक्षेप के अंतर करनी चाहिए? ऐसे करें बच्चों, किसी को पता है सूर्य हमारी पृथ्वी से कितना दूर है? क्या कोई लिख सकता है कमेंट बॉक्स में? गूगल किए बिना, गूगल नहीं करेंगे आप लोग, अगर आपको पता है तो लिखेंगे कि सूर्य हमारे से कितने दूर है। राइट आंसर हो जाएगा थर्टी एट का option A, option A is the right. नलिका मुख के चारों ओर के क्षेत्र की सफाई, ठीक है बच्चों, जब किसी मरीज को कैथेटर दिया जाता है तो कैथेटर से होने वाला इन्फेक्शन को कम करने के लिए कैथेटर और कैथेटर डालने वाली जगह यानी नलिका के मुख के चारों ओर का क्षेत्र को अच्छी तरह से साफ कर लेना चाहिए। नली के द्वारा भोजन उपलब्ध करने के समय गैस को कितने एमएल से ज़्यादा मात्रा एकत्र होने पर आगे बढ़ा देना चाहिए? बहुत गलत बता रहे बच्चों, किसी ने अभी सही आंसर नहीं बताया। सीता आप भूल गए, मैक्सिमम बच्चे भूल गए, किसी ने अभी तक नहीं बताया, बहुत गलत बात है बच्चों, पता होना चाहिए था। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे और इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्टी नाइन का option D, option D is the right, fifty M L, ठीक है। सर्पदंश का प्रभाव शरीर के किस अंग पर सबसे पहले होता है? बिल्कुल शशि लता, मैक्सिमम बच्चों ने अब बता दिया। लगभग एवरेज हम देखें बच्चों तो पंद्रह करोड़ किलोमीटर, पंद्रह करोड़ किलोमीटर। हालाँकि ठंडियों में ये 14.83 करोड़ के आसपास आ जाते हैं और गर्मियों में ये थोड़ा सा और दूर हो जाते हैं। सॉरी बच्चों, ठंडियों में ये थोड़े से दूर हो जाते हैं, गर्मियों में पास आ जाते हैं, तो ये घटता बढ़ता रहता है, लेकिन एवरेज पंद्रह करोड़ किलोमीटर। और इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी का ऑप्शन सी, तंत्रिका तंत्र पर बच्चों, ठीक है। सर्पदंश का प्रभाव शरीर के तंत्रिका तंत्र पर सबसे पहले पड़ता है बच्चों। इंसुलिन का इंजेक्शन देते हैं, टाइम लग रहा है ना बच्चों इसमें थोड़ा सा टाइम, फिफ्टी प्रश्न का मतलब बच्चों कम से कम पचास मिनट, फिफ्टी प्रश्न अगर करवा रहे हैं तो कम से कम पचास मिनट चाहिए, यानी जितने प्रश्न करवाएँगे उतने मिनट कम से कम हमें देना पड़ेगा बच्चों। कोई बात नहीं, अगर आप चाहते हैं जितना तो रहेगा ही, इतना ही रहेगा, मुझे कोई नहीं है बच्चों। राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी वन का option B, option B is the right. अर्ध स्तरी अस्वची रूप से, अस्वची रूप से बच्चों इंजेक्शन इसका दिया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न निकलेंगे। एक बोतल से एक आस ग्लास में, एक मिनट बच्चों इसमें भी कुछ मिस्टेक लग रहा है मुझे, फोर्टी टू में एक बोतल से एक औंस ग्लास में बच्चों, ये औंस हो जाएगा, औंस ग्लास में तरल औषधि उड़ेलते समय बोतल के लेवल को हाथों के विपरीत दिशा में रखा जाता है, दाईं दार्थी दिशा में रखा जाता है, बाईं तरफ रखा जाता है, दाईं तरफ होगा बच्चों, दाईं दिशा में रखा जाता है, बाईं तरफ रखा जाता है या किसी भी तरफ रख सकते हैं।
राइट आंसर हो जाएगा option A, option A is the right. हाथों को विपरीत दिशा में रखा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न लिख लेंगे। अचेत रोगियों के नेत्रों पर पट्टियाँ किसको रोकने के लिए लगाई जाती हैं? अचेत रोगियों के नेत्रों पर पट्टियाँ यानी पैडिंग किसको रोकने के लिए लगाई जाती हैं? आँखों को शुष्क होने से रोकने हेतु, आँखों को झपकने से रोकने हेतु, कार्निया के अल्सर को रोकने हेतु या नेत्रों की गति को रोकने हेतु। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कार्निया के अल्सर को रोकने हेतु। काल्सिया कार्निया के अल्सर को रोकने हेतु बच्चों नेत्रों पे पट्टियाँ यानी पैडिंग की जाती है। दस मिलीग्राम, यहाँ पे दस हो जाएगा बच्चों, दस मिलीग्राम की शीशी से 7.5 mg morphine sulphate IM रोगी को दी जाती है। इस औषधि की सही खुराक एमएल में होनी चाहिए। सही खुराक क्या होनी चाहिए बच्चों? 0.5, 0.75, 0.85 या zero point sorry one point five M L. Right answer हो जाएगा option B, option B is the right, 0.75 M L. Next प्रश्न निकलेंगे बच्चों। 12 घंटे के समय काल से अधिक अवधि में 1000 एम एल समान सलाइन चढ़ानी चाहिए यदि आप ड्रॉप फैक्टर यानी घटक 15 बूंदे प्रति मिनट हो तो। 12 घंटे के समय काल से अधिक अवधि में 1000 एम एल समान सलाइन चढ़ानी चाहिए यदि आप ड्रॉप फैक्टर 15 बूंदे प्रति मिनट हो तो। और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों 45 का ऑप्शन सी। और आपने बिल्कुल राइट आंसर, सबने बिल्कुल राइट आंसर किया, option C is the right, 21 बूंदे प्रति मिनट। अस्पताल से उत्क्रमित संक्रमण ग्रस्त रोगी को कोलेस्टोमी चिकित्सा प्रदान करने के दौरान नर्स को कौन सा सुरक्षात्मक आइटम का प्रयोग करना चाहिए? दस्ताने तथा गॉगल्स यानी चश्मा लगाना चाहिए, दस्ताने तथा गॉर्डन गॉगल्स यहाँ भी होगा, दस्ताने, गाउन तथा जूता संरक्षक, दस्ताने यहाँ पे फिर गॉगल होगा बच्चों, यहाँ भी गॉगल होगा, यहाँ भी गॉगल होगा, और गाठन, गाठन बच्चों एक मिनट, यहाँ पे बच्चों हर जगह गाउन होगा, यहाँ पे भी गाउन होगा, दस्ताने तथा गाउन, यहाँ पे भी होगा दस्ताने, गाउन तथा चश्मे। और राइट आंसर हो जाएगा 46 का option C, option C is the right. दस्ताने, गाउन तथा जूता संरक्षक, ये तीनों चीज वेयर करना चाहिए, पहनना चाहिए। बस पूजा हो गया, तीन चार प्रश्न और है। हॉकिंस, हॉजकिंस कैंसर रोग का प्रभावित करता है, हॉजकिंस कैंसर रोग प्रभावित करता है अस्थियों को, वृक्क को, लिम्फोसाइट को या जिगर को। और राइट आंसर हो जाएगा बच्चों 47 का ऑप्शन सी, लिम्फोसाइट को बच्चों, ठीक है। हॉजकिंस रोग मनुष्य के लिम्फोसाइट को प्रभावित करता है बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न लिख लेंगे। हृदय धमनी विकार वाले रोगी में तालु प्रतिक्रिया मिलने पर नर्स उसे कृत्रिम आँसू भरने का प्रयास करेगी, एक तरफ करवट लेकर सोने की सलाह देगी, रोगी को साफ द्रव के छोटे डोज प्रदान करेगी या कृपाली तंत्रिका फोर, थ्री, फोर और सिक्स का परीक्षण जाँच करेगी। और राइट आंसर हो जाएगा 48 का ऑप्शन बी। हृदय धमनी विकार वाले रोगी को तालु प्रतिक्रिया मिलने पर एक तरफ करवट लेकर सोने की सलाह देंगे नर्स। एक शोधपूर्व रोगी से सूचीबद्ध सहमति ली जाती है किसे रोकने के लिए? एक शोधपूर्व रोगी से सूचीबद्ध सहमति ली जाती है किसे रोकने के लिए बच्चों? शल्य क्रिया से होने वाली जटिलताओं को रोकने हेतु, संक्रमण को रोकने हेतु, किसी पसार या गिरावट को रोकने हेतु या कानूनी परिणाम को रोकने हेतु। राइट आंसर हो जाएगा बच्चों option D, option D is the right. कानूनी परिणाम को रोकने हेतु जब किसी मरीज को अस्पताल में भर्ती कराया जाता है तो उसके साथ आए या मौजूद व्यक्ति से उस व्यक्ति के लिए कानूनी कागज यानी जो लीगल डॉक्यूमेंट्स होते हैं उस पर हस्ताक्षर करा लिया जाता है, जिससे कोई कानूनी परिणाम यानी उल्लंघन ना हो पाए। आखिरी प्रश्न, बिंबाणु की संख्या किस रोग के कारण घटती है? आखिरी प्रश्न बच्चों बता देंगे आंसर। बिंबाणु की संख्या किस कारण घटती है? मलेरिया, हाथी पांव, डेंगू या टाइफाइड? राइट आंसर हो जाएगा fifty, option C is the right, dengue के बच्चों, ठीक है। कुत्ते के फिफ्टी का हो जाएगा। डेंगू एक उष्ण कटिबंधीय संक्रामक रोग है जो एडीज इजिप्टी मच्छर के काटने से होता है। इस रोग में तेज बुखार के साथ साथ प्लेटलेट्स में कमी आती है। यह रोग जानलेवा भी है। यह रोग मच्छरों या खून के द्वारा ही एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुँच जाता है। ठीक है बच्चों, तो ये आपके 75 प्रश्न कंप्लीट हुए जो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण थे। मुझे उम्मीद है आप सबको अच्छा लगा होगा। ठीक है बच्चों, तो मिलते हैं कल की क्लास में। Thank you so much बच्चों, बाय बाय, ध्यान रखेंगे अपना। God bless you.